shri gurugranth sahib रामकली महला पहला। सागर में बूंद बूंद मही सागरो, कवनो बुझे विधि जाने। उतभुज चलत आपी करी चीने, आपे तत्त पछाने। ऐसा ज्ञान विचारे कोई, तिसते मुक्ति परम गति हुई। इस पद में गुरु जी ने अंश और अंशी में अभेद दर्शाया है और ये अंशाशी भाव की दार्शनिकता का द्योतक पद है। सागर में बूंद और बूंद में सागर होने की रहस्यात्मक कथा की जानकारी उसे ही संभव है जो जीवन युक्ति को पहचानता है। सागर में बूंद बूंद में ही सागरो, कवनो बुझे विधि जाने। उद्भिज आदि रचना वह स्वयं करता है और खुद ही उसका भेद भी जानता है। उद्भुज चलत आपी करी चीने, आपे तत्त पछाने। ऐसा उत्तम ज्ञान की सूझ जिस जीव को हो जाती है वह परम गति मोक्ष को प्राप्त करता है। ऐसा ज्ञान विचारे कोई, तिसते मुक्ति परम गति होई। दिन में रैनी रैनी में ही दिन अरु, उसन सीत विधि सोई। ताकि गति मिति अवरु न जाने, गुर बिन समझ ना होई। पुरख में नारी नारी में पुरखा, बुझो ब्रह्म ज्ञानी। तुनी में ध्यानु ध्यान में जानिया, गुरमुखी अखत कहानी। दिन जो प्रकाश का स्वरूप है उसमें भी अंधेरे का अंश होता है और रात में दिन के आलोक का अंश मौजूद होता है। दिन में ही रहनी रहनी में ही दिन अरु, उसन सीत विधि सोई। इन तथ्यों की गति को केवल वही समझ सकता है जिसे गुरु का संपर्क प्राप्त होता है, अन्य कोई इस रहस्य को नहीं जान सकता। ताकि गतिमिति अवर न जाने, गुर बिनु समझ न होई। पुरख में नारी नारी में पुरखा, बुझो ब्रह्म ज्ञानी। पुरुष में नारी की उपस्थिति तथा नारी में पुरुष की विद्यमानता को ही ब्रह्म ज्ञानी समझ सकता है।
अनाहत नाद के श्रवण में जीव का ध्यान एकाग्र होता है और उसी एकाग्रता में कोई गुरुमुख इस रहस्यात्मक अनिर्वचनीय कथा को समझ सकता है। तुनी में ध्यानो ध्यान में जाग्या, गुरमुखी अकथ कहानी। मन में ज्योति ज्योति में मनुआ, पंच मिले गुर पाई। नानक तिन के सद बलिहारे, जिन एक शब्दी लिव लाई। प्रभु की ज्योति मन में पहले से विद्यमान है। उसी ज्योति में पांचों ज्ञान इंद्रियों को एकाग्र कर लीन कर देना है। गुरु नानक जी कहते हैं, जो जीव अपने मन को इस प्रकार परम ज्योति में रत रखते हैं, उन पर वे कुर्बान हैं। नानक तिन के सद बलिहारी, जिन एक शब्दी लिव लाई। मन में ज्योति ज्योति में मनुआ, पंच मिले गुर पाई। रामकली महला पहला। जा हरि प्रभ किरपा तारी, ता उमे विचों मारी। सो सेवकी राम प्यारी, जो गुर शब्दी विचारी। जो हरि जनु हरि प्रभ पावे, अहिनिसी भक्ति करे दिन राती, लाज छोड़ी हरि के गुण गावे। यदि परमात्मा हरि की कृपा हो जाए तो मन का अहंकार नष्ट हो जाता है। जा हरि प्रभ कृपा तारी, ता उमे विचों पारी। और प्रभु हरि का सेवक गुरु के शब्दों में विश्वास लाने के कारण प्रभु हरि को प्रिय लगने लगता है। सो सेन को राम प्यारी, जो गुर शब्दी विचारी। जो सेवक दुनिया की लाज शर्म छोड़ करके रात दिन प्रभु भक्ति में लीन रहता है, वह परमात्मा हरि को प्रिय होता है। जो हरिजन हरि प्रभ पावे, अहिनसी भक्ति बिन करे बिन दिनु राती, लाज छोड़ी हरि के गुण गावे। तुनी वाडे तुनी वाजे अनहद कोरा, मनु मानिया हरि रस मोरा। गुर पूरे सच्चो समाया, गुर आदि पुरख हरि पाया। सभी नाद वेद गुरबानी, मनु राता सारंग पानी। ता तीरथ व्रत त्रप सारे, गुर मिलिया हरि निस्तारे। शब्द ही ध्वनि उठाने से अनाहत ध्वनि गूंज उठी और मेरा मन हरि रस में भीग गया। सतगुरु की कृपा से मन पूर्ण सतस्वरूप परमात्मा हरि में समा गया। गुर पूरे सच्चो समाया, गुर आदि पुरखु हरि पाया।
मेरे लिए गुरबाणी ही नाद है, गुरबाणी ही वेद है। मेरा मन परमात्मा में रचा हुआ है, मेरा तीर्थ व्रत तप सभी वही है। मुझे गुरु मिल गया है जिससे परमात्मा हरि ने मेरा उद्धार कर दिया। सभी नाद वेद गुरबानी मनुराता सारंग पानी, ता तीरथ बरत तप सारे, गुरु मिलिया हरि निस्तारे। जा आपू गया पऊ पागा, गुर चरनी सेवकु लागा। गुरी सतगुर परमु चुकाया, कहूँ नानक सबदी मिलाया। मुझमें जब अहंकार नष्ट हुआ तो मेरा सब भय अपने आप दूर हो गया। जा आपू गवाया पऊ पागा, मैं गुरु के चरणों की शरण में आ गया। गुरु चरनी सेवकु लागा। सतगुरु ने मेरे सब भ्रमों को नाश कर दिया और मैं शब्द ब्रह्म में लीन हो गया। गुरी सतगुरु परम चुकाया, कहूँ नानक शब्दों मिलाया। रामकली महला पहला। छादनु भोजनु मांग तु भागे, खुदिया दुसट जले दुख आगे। गुरमति नहीं लीनी दुर्मति पति खोई, गुरमति भगति पावे जन कोई। जोगी जुगती सहज करी वासे, एक दृष्टि एको करी देखिया, पिख्या पाऊ सबदी तृप्ता से। योगी लोग वस्त्र भोजन आदि मांगने के लिए भागे फिरते हैं, यहाँ पेट की आग में जलते हैं और आगे जन्म मरण के दुख भोगते हैं। उन्हें गुरु का उपदेश प्राप्त नहीं होता, वह कुमति में लिप्त रह करके अपने सम्मान को खो बैठते हैं। कोई सच्चा सेवक ही गुरु के उपदेश से सच्ची भक्ति भावना को प्राप्त कर सकता है। एक दृष्टि एको हरि एको करी देखिया, पिख्या पाई सबदी तृप्ता से। परमात्मा में लीन योगी की वास्तविक युक्ति सहज अवस्था में रहने की है। वह परमात्मा को सब में एक दृष्टि से देखता है और उसकी भिक्षा गुरु शब्द और प्रेम है, जिनसे उसे तृप्ति मिलती है। एक दृष्टि एको करी देखिया, पिख्या पाऊ सबदी तृप्ता से। पंच बैल गड़िया दे तारी, राम कला निभे पति सारी।
कर तुट्टी काड़ो सिर पारी, लकड़ी बिखरी जरी मंज पारी। गुर का शब्द विचारी जोगी, दुख सुख सब करना सोग वियोगी। भुगती नामो गुर शब्द विचारे, अस्थिर कंदे जपे निरंकारी। पांचों ज्ञान इंद्रियाँ बैल की तरह इस शरीर की गाड़ी को खींचती हैं, किंतु इस लीला का आधार राम की शक्ति है, जो आत्मा रूप में शरीर के भीतर विराजती है। यदि राम के सहारे का धुरा टूट जाए तो शरीर रूपी गाड़ी गिर जाती है। सिर के बल गिर करके लकड़ियाँ बिखर जाती हैं और जल करके राख हो जाती है। कर टुट्टी गाड़ो सिर भारी, लकड़ी बिखरी जरी मझ पारी। इसलिए ऐ योगी, तू गुरु के वचनों पर आचरण कर। दुख सुख संयोग वियोग को समान रूप में स्वीकार कर। गुरु के शब्दों द्वारा प्राप्त नाम रूपी भोजन को ग्रहण कर, जिससे तेरा जीवन स्थिर होकर के निरंकार का लाभ जपेगा। भक्ति नामो गुर शब्द विचारी, अस्थिर कंदो जपे निरंकारी। ऐ योगी, तू सहज का लंगोट धारण कर, जिससे तो काम क्रोधादि बच्चों से मुक्त हो जाएगा। गुरु की शरण लेकर के मन को हरि नाम में रत करना ही मुद्रा को धारण करने के समान है। सहज जगोटा बंधन ते छुट्टा, काम क्रोधो गुर शब्दी लुट्टा, मन में मुद्रा हरि गुण सरना। नानक जी कहते हैं कि प्रभु के सेवकों का उद्धार केवल राम भक्ति से ही संभव है। नानक राम भक्ति जन तरना। एक ओंकार सतगुर प्रसादी। रामकली महला तीजा करू एक। सतयुगी सच्चू कहे सब कोई, करी करी भक्ति गुरमुख होई। सतयुगी धर्मू पैर है चारी, गुरमुखी बुझे को विचारी। जुग चारे नामी वड्याई होई, जे नामी लागे सो मुक्ति होवे, गुर बिन नामू न पावे कोई। इस बंद में गुरु जी ने चारों युगों में प्रभु प्राप्ति की साधना के स्वरूप की चर्चा की है। सतयुग में सब और सत्य का वातावरण होता है।
घर घर में गुरु कृपा से सब लोग भक्ति करते हैं। धर्म के चारों पैर सतयुग में मौजूद होते हैं और गुरु के द्वारा लोग ज्ञान को प्राप्त कर लेते हैं। सतयुगी सचू कहे सब कोई, करी करी भक्ति गुरमुख होई। सतयुग धर्मो पैर है चारी, गुरमुख बुझे कोई विचारी। चारों युगों के नाम की प्रतिष्ठा होती है। जो जीव हरि नाम का सहारा लेते हैं वे मुक्ति को प्राप्त होते हैं और गुरु के बिना किसी को नाम की प्राप्ति नहीं होती है। जुगी चारे नामी वड्याई होई, जे नामी लागे सो मुक्ति होवे, गुर बिन नाम ना पावे कोई। ते ते एक कल कीनी दूरी, पखंडो वरतिया हरि जाननी दूरी। गुरमुखी बुझे सोझी होई, अंतरी नामो वसे सुख होई। द्वापरी दूजे दुविधा होई परमी, पुलाने जाननी दोई। द्वापरी तरमी दुई पैर रखाए, गुरमुख होवे न नामो दृढ़ियाए। कलयुग धर्म कला इक राइए, एक पैरी चलने माया मोह बधाए। माया मोह अति गुबारू, सतगुरु बेटे नाम उदारू। त्रेता युग में धर्म की एक कल, एक शक्ति दूर हो जाती है, जिसके कारण हरि का ज्ञान छोड़ करके पाखंड का प्रसार होने लगता है। तेते एक कल कीनी दूरी, पखंडो वर्त्या हरि जाननी दूरी। किंतु जो गुरु की शरण लेते हैं उन्हें यथार्थ ज्ञान प्राप्त होता है। उनके मन में हरि नाम बसने के कारण वे परम सुखी होते हैं। गुरमुखी बुझे सोझी होई, अंतरी नामे वसु सुख होई। द्वापर में द्वैत भाव के कारण दुविधा बढ़ जाती है। आत्मा और परमात्मा के सही रूप को जानने का भ्रम बना रहता है। द्वापर में धर्म के केवल दो ही पग रह जाते हैं, किंतु यदि जीव गुरु की शरण ले तो वह उसे नाम दान दे सकता है। द्वापरी दूजे दुविधा हुई, परमी पुलाने जानने दोई। द्वापरी तरमी दुई पैर रखाए, गुरमुख होवे ता नाम दृढ़ियाए।
कलयुग में धर्म की एक ही शक्ति रह जाती है और वह माया मोह के बढ़ने से एक ही पैर पर चलता है। कलयुगी धर्म कला एक रहिए, एक पैरी चले माया मोह वधाए। माया मोह के कारण चारों ओर अज्ञान का अंधकार छा जाता है, किंतु जो लोग सतगुरु की शरण लेते हैं, हरि नाम के कारण उनका उद्धार हो जाता है। माया मोह अति गुबारू, सतगुर पेटे नाम उदारू। सब जुग मही साचा एको सोई, सब में सच्चो दूजा नहीं कोई। साची कीर्ति सच्चो सुख होई, गुरमुखी नाम बखाने कोई। सब युगों में सच्चा स्वामी परमात्मा व्याप्त है, उसी का सत्य सब में विद्यमान है, दूसरा कोई नहीं। सब जग में साचा एको सोई, सब में सच्चो दूजा नहीं कोई। उस परमात्मा की कीर्ति सच्ची और सुखदाई है, किंतु उसी के को उपलब्ध होती है जो गुरु के सहारे नाम जपता है। साची कीर्ति सच्चो सुख होई, गुरमुखी नाम बखाने कोई। सब जुग में नाम उत्तम होई, गुरमुखी बिरला बुझे कोई। हरि नामो ध्याए भगतू जन सोई, नानक जुगी जुगी नामी वड्याई होई। सतगुर में हरि नाम की श्रेष्ठता नियत होती है। इस सत्य की कोई विरल महान आत्मा ही समझ सकती है। प्रभु के सेवक भक्त जो हरि नाम का ध्यान करते हैं, गुरु नानक जी के मत के अनुसार युग युग तक उनकी प्रतिष्ठा अमर रहती है। बाद में गुरु जी ने चारों युगों की स्थितियों में तो परिवर्तन होते दिखाया है, किंतु नाम का आधार हमेशा बना रहता है। सब जुग में नामो उत्तमो होई, गुरमुखी विरला बुझे कोई। हरि नामो ध्याए भगतु जन सोई, नानक जुगी जुगी नामी वड्याई होई। रामकली महला चार घरों एक एक ओंकार सतगुर प्रसादी।
रामकली महला चार करू एक एक ओंकार सतगुर प्रसादी। जेवड़ भाग हवे वड़ भागी ता हरि हरि नामो ते आवे। नामो जपत नामे सुख पावे, हरि नामे नामी समावे। गुरमुखी भगती करो सब प्राणी, ਹਿਰਦੇ ਪ੍ਰਗਾਸੂ ਹੋਵੇ ਲਿਵ ਲਾਗੇ, ਗੁਰਮਤਿ ਹਰਿ ਹਰਿ ਨਾਮੀ ਸਮਾਨੀ। यदि किसी जीव का भाग्य उज्जवल हो तभी वह हरि नाम का जाप कर सकता है। जेवड़ भाग होए वड़ भागी ता हरि हरि नाम ते आवे। हरि नाम जपने से उसे सुख की प्राप्ति होती है और वह हरि नाम में ही समा जाता है। नामो जपत नामे सुख पावे, हरि नामे नामी समावे। हे प्राणियों, गुरु की शरण लेकर के परमात्मा हरि की भक्ति करो। तुम्हारे हृदय में ज्ञान का प्रकाश होगा, परमात्मा हरि से लगन लगेगी और गुरु के उपदेशों के द्वारा तुम हरि प्रभु नाम में ही विलीन हो जाओगे। हृदय प्रगासु हवेली लागे, गुरमति हरि हरि नामी समानी। हीरा रतन जवैर मानक बहु सागर पर पुरु किया, जिसु वड़ भागु होवे वड़ मस्तकी, तिनी गुरमति कड्डी कड्डी लिया। रतनो जवेरो लालो हरि जानामा, गुरु कड्डी तली दिखलाया। भागहीन मन मुखी नहीं लिया, तिन ओले लाखु छपाया। हरि का नाम सबके भीतर हीरे जवाहरात की तरह और क्षीर सरोवर उससे भरा पड़ा है, किंतु जिसके माथे सौभाग्य की रेखा होगी वही गुरु उपदेश उसे निकाल लेने में समर्थ होगा। जिस वड़ पागु होवे वड़ मस्तकी, तित्ती गुरमति कड्डी कड्डी लिया। हरि नाम रूपी रत्न जवाहर और क्षीर से ही गुरु की सहायता से निकाले जाते हैं। ये लाखों का खजाना तिन की ओट में पड़ा है, किंतु मन के संकेतों पर चलने वाला भाग्यहीन जीव उसे प्राप्त नहीं कर सकता। भागहीन मन मुखी नहीं लिया, तिन ओले लाखु छपाया। मस्तकी पागो होवे तो लिखिया, ता सतगुर सेवा लाए। नानक रतन जवेर पावे, तनु तनु गुरमति हरि पावे।
यदि आरंभ से ही प्रभु हरि ने मस्तक में भाग्य लिख दिया हो, तभी जीव सतगुरु की सेवा में लीन होता है। गुरु नानक जी कहते हैं, तब गुरु की सेवा में लग करके जीव शरीर के भीतर से ही हरि रूपी रत्न जवाहर आदि को पा लेता है। नानक रतन जवाहर पावे, तनु तनु गुरमति हरि पावे। रामकली महला चौथा। राम जना मिली पिया आनंदा, हरि नीकी कथा सुनाई, दुर्मति मैलो कई सब नौकली, सत्संगति मिली बुद्धि पाई। राम जन गुरमति राम बुलाई, जो जो सुने कहे जो मुक्ता, राम जपत सुहाई। राम के प्रिय सेवकों की संगति में, सत्संगति में परम आनंद प्राप्त होता है, क्योंकि वहां परमात्मा की उत्तम वार्ता कई सुनी जाती है। इससे दुर्बुद्धि रूपी मलिनता धुल जाती है और सत्संगति में बैठ करके जीव का विवेक प्रखर उठता है। दुर्मति मैलो गई सब निकली, सत्संगति मिली बुद्धि पाई। परमात्मा हरि के सेवक गुरु के उपदेश के अनुसार ही हरि का नाम जपते हैं। जो जो उनका नाम कहता है, सुनता है, वह मुक्त हो जाता है। इस लोक में भी उसकी शोभा बढ़ती है। राम जन गुरमति राम बुलाई, जो जो सुने कहे जो मुक्ता, राम जपत सुहाई। जे वड़ भाग होई मुखी मस्त की, हरि राम जना पेटाई, दर्शनो संत देहु करी कृपा, सबु दालदु दुखु लही जाई। हरि के लोग राम जन नीके, भागहीन न सुखाई। ज्यों ज्यों राम कहीं जन उच्चे, नर निंदक डसु लगाई। यदि जीव के मुंह मांगे सौभाग्य हो तो हरि के भक्तजनों से उसका मेल हो जाता है। कृपा पूर्वक उसे संतों के दर्शन प्राप्त हो जाते हैं और उसका संपूर्ण दारिद्र्य दूर हो जाता है। दर्शनो संत देहो करे कृपा, सबु दाल दो दुखु लही जाई। राम भक्त लोग उत्तम होते हैं, स्वयं हरि को प्रिय होते हैं, किंतु भाग्यहीन जीवों के लिए वे सुखद नहीं होते हैं। ज्यो ज्यो जीव परमात्मा हरि का नाम जपते हैं, ऊंचे उठते चले जाते हैं, किंतु निंदक लोगों को इससे डंक लगता है, अर्थात पीड़ा पहुंचती। जी ज्यो राम कहीं जन उच्चे, नर निंदक डंसु लगाई।
त्रिगो त्रिगो नर निंदक जिन जन नहीं पाए, हरि की सखा सखाए, से हरि के चोर बेमुख मुख काले, जिन गुर की पैज न पाई। दया दया करी राखो हरि जी, हम दीन तेरी सरनाई, हम बारिक तुम पिता, प्रभ मेरे जन नानक बख्शी मिलाई। उस निंदक लोगों को धिक्कार है जिन्हें हरिजन प्रिय नहीं लगते और ना ही उनके साथी उन्हें भाते हैं। जिन्हें गुरु की प्रतिष्ठा अच्छी नहीं लगती, वे हरि के चोर होते हैं और उनका मुख काला होता है, अर्थात हर जगह उनका तिरस्कार होता है। से हरि के चोर बेमुख काले, जिन गुर की पैज न पाई। हे मेरे प्रभु जी, हम तुम्हारी शरण में आए हैं, तुम दयालु हो, दया करके हमारी रक्षा करो। हम बालक हैं, तुम हमारे पिता हो, इसलिए हमारे अपराध क्षमा करके हमें अपनी शरण में ले लो। दया दया करी राखो हरि जी, हम दीन तेरी शरणाई, हम बारिक तुम पिता प्रभु मेरे, जन नानक बख्शी मिलाई। रामकली महला चौथा। हरि के सखा साध जन नीके, तिन ऊपरी हाथ बतावे, गुरमुखी साध से ही प्रभ पाए, करी कृपा आप मिलावे। राम मोको हरिजन मेली मनी पावे, अमी अमियो हरि रसु है, मीठा मिली संत जना मुखी पावे। संत जन प्रभु के सखा होते हैं, वह उन पर अपना हाथ रखते हैं, अर्थात स्वयं उनकी रक्षा करते हैं। गुरु के उपदेश के अनुसार आचरण करने वाले साधु जन को परमात्मा हरि स्वयं कृपा करके अपने में विलीन कर लेते हैं। हे प्रभु जी, मुझे हरि सेवकों की संगति प्रदान करो, यही मुझे भाती है। हरि रस अमृत के समान। संत जनों की संगति में ही उसका पान संभव है। अमी अमी हरि रसु है, मीठा मिली संत जना मुखी पावे।
हरि के लोग रामजन उत्तम, मिली उत्तम पदवी पावे। हम होवत चेरी दास दासन की, मेरा ठाकर खुशी करावे। सेवक जन सेवी सेवड़ भागी, रिद मणि तनी प्रीति लगावे। बिनु प्रीति करी बहु बातां, कूड़ो बोली कूड़ो फल पावे। संसारिक जीव जब हरि के प्रिय जनों के संपर्क में आते हैं तो वे भी उत्तम पदवी को प्राप्त होते हैं। मैं तो हरि के दासों के भी दासी होने को तत्पर हूं। यदि उनकी कृपा से मेरा स्वामी प्रभु मुझ पर प्रसन्न हो। हम होवत चेरी दास दासन की, मेरा ठाकुर खुशी करावे। जो प्रभु जी के सेवक तन मन से उनकी प्रीति में लीन रहते हैं, वे सौभाग्यशाली हैं। किंतु सच्चे प्रेम के बिना जो लोग खाली बातें बनाते हैं, उनकी बातें मिथ्या होती हैं और उनकी मिथ्या फल की ही प्राप्ति होती है। बिनु प्रीति करी बहु बातां, कूड़ो बोली कूड़ो फल पावे। मोको तारी कृपा जग जीवन, मोको तारी कृपा जग जीवन दाते, हरि संत पगी ले पावे। हूँ काटू काटी वाड़ी सिर राखूं, जितू नानक संतो चढ़ी आवे। हे जगजीवन दाता, मुझ पर कृपा करके मुझे संतों के चरणों में स्थान दो। मैं अपना सिर काट करके अपने गुरु संत के सामने रख डालूं, ताकि वह उस पर चरण धर कर करके निकल सके। हम काटू काटी बाडी सिरी राखूं, जितो नानको संतो चढ़ी आवे।